दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप भी अपने जीमेल आईडी पर जो है Mobile Number चेंज करना चाहते हो या फिर आप अपने जीमेल पर जो है अपना Mobile Number ऐड करना चाहते हो तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी भी जीमेल आईडी पर mobile number recovery mobile number added नहीं है तो किस तरीके से आप ऐड कर सकते हो, और अगर आपका पहले से कोई जीमेल पर Mobile Number ऐड है और अगर आप उसे चेंज करना चाहते हो तो वो चेंज भी आप किस तरीके से कर सकते हो। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल में जीमेल ऐप में जाना है। जीमेल में आने के बाद दोस्तों आप जो है अपनी जिस भी email id पर आप जो है अपना Mobile Number चेंज करना चाहते हो या फिर ऐड करना चाहते हो, उसके लिए सबसे पहले यहाँ पर आपके मोबाइल में वो जो है email id आपकी लॉगिन होनी चाहिए। तो यहाँ पर मेरी जो ऑलरेडी ये वाली आईडी यहाँ पर लॉगिन है। तो यहाँ पर मैं जो है जिस भी email id, जिस भी जीमेल आईडी पर आप जो है Mobile Number चेंज करना चाहते हो या फिर ऐड करना चाहते हो, उसके लिए आपको जो है उस जीमेल आईडी के नीचे आपको जो है Google Account का ऑप्शन शो करेगा या फिर मैनेज Google Account का ऑप्शन शो करेगा। तो आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको कुछ टाइम वेट करना है। इस तरीके से उस आईडी का मैनेज प्रोफाइल ओपन हो जाएगा, जहां पर गाइस आपको पर्सनल इन्फो वाला ऑप्शन शो करेगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट इन्फो में एक फ़ोन नंबर का ऑप्शन यहाँ पर शो करेगा। अगर आपका पहले से उस email id पर कोई दूसरा Mobile Number एडेड है और अगर आप उसे चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर गाइस आपको जो है उस फ़ोन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा, जहाँ पर गाइस आप जो है अपने Mobile Number को अपडेट कर सकते हो। तो यहाँ पर फिर से आपको Mobile Number पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है अपने Mobile Number को अपडेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पर आपको पेंसिल आइकन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद जिस भी नए Mobile Number को आप ऐड करना चाहते हो यहाँ पर आपको अपना नया Mobile Number डालना है। इससे पहले यहाँ पर आपको पासवर्ड पूछेगा अपनी email id का, तो यहाँ पर आपको अपनी email id का पासवर्ड डालने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो आपको जो है नीचे की ओर अपडेट नंबर वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइज़ आपका पहले से जो नंबर था उसको यहाँ से आपको हटाना है और नया नंबर आपको डालना है। तो यहाँ पर आप जो भी नया नंबर डालना चाहते हो सिंपली यहाँ पर आपको उस नंबर को टाइप करना है। तो गाइज़ मैंने अब यहाँ पर अपना नया Mobile Number डाल दिया। इसके बाद सिंपली आपको नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको गेट कोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके Mobile Number पर ओटीपी आएगा, कोड आएगा और यहाँ पर आपको ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है।
तो गाइज़ मैंने कोड डाल दिया और यहाँ पर वेरीफाई हो चुका और हमारा जो है Mobile Number अपडेट हो चुका है। तो इस तरीके से गाइज़ जीमेल पर आप जो है Mobile Number चेंज कर सकते हो। और अगर आपका Mobile Number ऐड नहीं है तो वो किस तरीके से आप ऐड करेंगे? तो गाइज़ अगर आपका Mobile Number अगर आपके Gmail आईडी पर ऐड नहीं है तो इस तरीके से पर्सनल इन्फो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जो है फ़ोन का ऑप्शन शो करेगा। तो आपको फ़ोन ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऐड ऐड now पर आपको क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना Mobile Number डालने का ऑप्शन मिलेगा। जो भी Mobile Number आप ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पर ऐड now option पर जैसे आप क्लिक करोगे, इसके बाद आपको फ़ोन नंबर का ऑप्शन मिलेगा। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप जिस भी Mobile Number को ऐड करना चाहते हो अपने जीमेल के साथ सिंपली उस नंबर को डालने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद फिर से आपको गेट कोड पर क्लिक करना और गाइस आपके Mobile Number पर ओटीपी आएगा, कोड आएगा, वो कोड डालने के बाद वेरीफाई पर आपको क्लिक करना है। सो इस तरीके से कोड डालने के बाद वेरीफाई पर क्लिक करने के बाद आपका जो है जीमेल पर Mobile Number ऐड हो जाएगा। सो यहाँ पर Mobile Number ऐड हो चुका है। तो गाइस अगर आपका जीमेल पर Mobile Number ऐड नहीं है तो आपकी सिक्योरिटी पर्पज़ से ये जो है ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपके जो है जीमेल का अगर आप पासवर्ड भूल जाते हो तो अगर आपका Mobile Number लिंक है तो उस नंबर से आप अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर सकते हो और सिक्योरिटी पर्पज़ से ये जो है आपकी जीमेल के लिए ज़रूरी है। तो इस तरीके से गाइज़ अगर आप भी जो है जीमेल पर अपना Mobile Number चेंज करना चाहते हो या फिर ऐड करना चाहते हो तो इस प्रोसेस को फॉलो करके बड़ी आसानी से आप जीमेल को ऐड और चेंज कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा।